आप सुन रहे हैं the kite runner का भाग आठ। मैंने रहीम खान की बातों के बारे में सोचा जो उसने थोड़ी देर पहले फ़ोन रखते समय कही थी। मानो उन्हें बाद में कुछ सूझा हो। फिर मैंने अपनी आंखें बंद की और उन्हें खड़खड़ाती हुई फ़ोन लाइन के दूसरी तरफ देखा। देखा कि उनके होठ हल्के से बटे हुए हैं और उनका सिर एक तरफ को झुका हुआ है। और फिर उनकी अंतहीन काली आंखों में किसी चीज़ ने मुझे हमारे बीच के एक अनकहे राज की ओर इशारा किया। फ़र्क ये है कि अब मैं जानता था कि उन्हें पता था। इतने सारे सालों में मेरा शक सही निकला है। वो सब कुछ जानते थे, आसिफ के बारे में, पतंग के बारे में, पैसों के बारे में, चमकने वाली सुइयों वाली घड़ी के बारे में। वो हमेशा से जानते थे। आ जाओ, फिर से भला बन जाने का एक रास्ता है, रहीम खान ने फ़ोन रखने के ठीक पहले ये कहा। ये बात उन्होंने यूं ही कही थी, बाद में आए ख्याल की तरह, एक रास्ता फिर से भला बन जाने का। जब मैं घर लौटा तो सुरैया अपनी अम्मी से फ़ोन पर बात कर रही थी। ज़्यादा देर नहीं लगेगी अम्मी जान, एक हफ़्ता, शायद दो। हाँ, आप और अब्बा मेरे साथ रह सकते हैं। दो साल पहले जनरल का दाहिना कूल्हा टूट गया था। ये तब की बात है जब एक बार उन्हें माइग्रेन का दौरा पड़ा था। ठीक होने पर हमेशा की तरह वो अपनी धुंधली आंखों के साथ खोए हुए से अपने कमरे से बाहर निकल रहे थे कि उनका पैर दरी के ढीले कोने में उलझ गया। उनकी चीख सुनकर खाला जमीला रसोई से दौड़ती हुई आई। आवाज़ सुनकर लगा कि झाड़ू बीच से चटक गई हो, वो हमेशा मज़े लेकर कहती। हालांकि डॉक्टर ने कहा था कि इस तरह की कोई आवाज़ गैर मामूली थी। जनरल को टूटे हुए कूल्हे की वजह से दूसरी परेशानियां भी शुरू हो गईं। उनको निमोनिया और ब्लड पॉइजनिंग हो गया और उसकी वजह से उन्हें लंबे समय तक नर्सिंग होम में रहना पड़ा। इसके बाद खाला जमीला का बहुत दिनों से चला आ रहा अपनी बीमारियों का रोना बंद हो गया, लेकिन अब जनरल की बीमारियों के बारे में नई शिकायतें शुरू हो गई थीं। जो सुनने को तैयार होता उसे वो सुनाती थीं। डॉक्टर ने बताया है कि उनकी किडनी काम करना बंद कर रहे हैं, लेकिन तब उन लोगों ने अफ़गानी गुर्दे नहीं देखे हैं। देखे हैं क्या? वो गर्व से पूछती। जिन दिनों जनरल हॉस्पिटल में भर्ती थे उन दिनों की एक बात मुझे याद है। खाला जमीला उनके सो जाने का इंतज़ार करती और फिर उनके पास बैठकर गाती। वे गीत मुझे काबुल से याद थे। उन गीतों को मैंने बाबा के खड़खड़ाते ट्रांजिस्टर पर बजते हुए सुना था। जनरल की इस बीमारी और वक्त ने उनके और सुरैया के बीच रिश्तों में नरमी ला दी थी। वे दोनों एक साथ टहलते और शनिवार को साथ में दोपहर का खाना खाने जाते और कभी कभी जनरल उसकी क्लासों में भी बैठने लगते। वो कमरे में सबसे पीछे बैठते, तब भी वो अपना वही पुराना चमकदार भूरा सूट पहने हुए होते। अपनी लकड़ी की बैंत अपनी गोद में डाले हुए वो मुस्कुराते रहते और कभी कभी तो वो नोट्स भी लेते।
उस रात सुरैया और मैं बिस्तर में लेटे थे। उसकी पीठ से मेरा सीना दबा हुआ था। मेरा चेहरा उसके बालों में धंसा हुआ था। मुझे याद आए वो दिन जब हम एक दूसरे की तरफ चेहरा करके सोते। तब हम बत्तियां बुझाकर एक दूसरे को चूमते। हम तब तक फुसफुसाते हुए बातें करते रहते जब तक हमारी आंखें धीरे धीरे बंद नहीं हो जाती। हम फुसफुसाते हुए नन्हे मुड़े हुए पंजों के बारे में बात करते। हम पहली मुस्कानों, पहले शब्दों और पहले कदमों की बातें करते। हम अब भी कभी कभी बातें करते थे, लेकिन अब हम स्कूल के बारे में या मेरी नई किताब के बारे में बातें करते। हम इस बात को याद करते और खिलखिलाते कि किसने पार्टी में अजीब सी पोशाक पहन रखी थी। हम अब भी अच्छे से प्यार करते, कई बार तो अच्छे से भी बेहतर। लेकिन कुछ रातों को मुझे लगा कि इससे अब छुटकारा पा लेना चाहिए, ताकि कुछ समय के लिए हम भूल जाएं और एहसास से निजात पा लें कि हमने अभी अभी जो कुछ किया है वो कितना बेमतलब है। वो कभी ऐसा नहीं कहती थी, लेकिन मैं जानता था कि सुरैया भी ऐसा ही महसूस करती थी। वैसी रातों में हम बिस्तर पर अपने अपने हिस्सों में सो जाते और ख़ुद को अपनी पनाहगारों के हवाले कर देते। सुरैया की पनाहगाह नींद थी, मेरे लिए हमेशा की तरह ये पनाहगाह किताब थी। जिस रात रहीम खान ने फ़ोन किया था उस रात मैं अंधेरे में लेटा हुआ था। मैं खिड़की से छंग कर आती और दीवार पर लकीर बनाती चांद की रोशनी को देखता रहा। किसी वक्त, शायद सुबह के ठीक पहले, मुझे नींद आ गई और मैंने सपने में हसन को देखा। वो बर्फ़ पर दौड़ रहा था। उसके हरे चापन का किनारा उसके पीछे घिसट रहा था। उसके काले रबड़ के बूटों के नीचे बर्फ़ टूट रही थी। वो कंधों के ऊपर अपने हाथ ऊपर उठाकर चिल्ला रहा था, आपके लिए हज़ार बार। एक हफ्ते बाद मैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ़्लाइट में बैठा था। खिड़की वाली सीट पर बैठा मैं यूनिफॉर्म पहने एयरलाइन के कर्मचारियों को पहिएदार सीढ़ियाँ हटाते हुए देख रहा था। जहाज़ टर्मिनल से पहियों पर दौड़ते हुए बाहर निकला। जल्दी ही हम हवा में थे। हम बादलों से होकर गुजर रहे थे। मैंने खिड़की पर सर टिका दिया। मैंने नींद आने का इंतज़ार किया, लेकिन वो नहीं आई। पेशावर में उतरने के तीन घंटों के बाद मैं धुएं से भरी एक टैक्सी की पिछली सीट पर बैठा हुआ था। सीट बुरी तरह फटी हुई थी। मेरा ड्राइवर उदासी और लापरवाही के साथ गाड़ी चला रहा था। वो लगातार सिगरेट पीने वाला और पसीने में डूबा रहने वाला एक छोटे कद का आदमी था। उसने अपना नाम गुलाम बताया था। वो गाड़ी को टकराने से बाल बाल बचा ले जा रहा था और ये करते हुए वो बिना बहुत रुके लगातार बड़बड़ाए जा रहा था। उसके मुंह से शब्द झड़ रहे थे। तुम्हारे देश में भयानक हो रहा है यार, मैं तुम्हें बताता हूँ। अफ़गानी लोग और पाकिस्तानी लोग भाइयों की तरह हैं। मुसलमानों को मुसलमानों की मदद करनी होती है, इसलिए।
मैंने उस पर से ध्यान हटा लिया और बस उसकी बातें सुनते हुए नरमी से मुस्कुराता रहा। मुझे पेशावर अच्छी तरह याद था। बाबा और मैंने यहाँ उन्नीस सौ इक्यासी में कुछ महीने गुजारे थे। अब हम जमरूद रोड पर पश्चिम की तरफ बढ़ रहे थे। हमने छावनी और इसके ठाटदार ऊंची दीवारों वाले मकानों को पीछे छोड़ दिया था। मेरे पीछे शहर की हलचल मुझे मेरे पुराने काबुल के इससे भी अधिक भीड़ भाड़ वाले और मसरूफ़ बाज़ारों की याद दिला रही थी। खासकर मुझे कूचाए मुर्गा यानी चिकन बाज़ार याद आ रहा था, जहां हसन और मैं चटनी में डुबोए आलू और चेरी वाटर ख़रीदने जाते थे। गलियां साइकिल सवारों, पैदल चलने वालों और नीला धुआं फेंकते रिक्शों से भरी हुई थीं। वो एक दूसरे में उलझी हुई पतली गलियों और लेनों के बीच बसा बाज़ार था। पतला कंबल ओढ़े दाढ़ी वाले दुकानदार, जानवर की चमड़ी मड़े लैम्प शेड, दरियाँ, कढ़ाई की हुई चादरें और तांबे का सामान बेच रहे थे। कतार में लगी उनकी दुकानें छोटी छोटी और पूरी तरह भरी हुई थी। शहर शोर शराबे से भरा हुआ था। दुकानदारों की आवाज़ें हिंदी गीतों, रिक्शों की तड़तड़ाहट और तांगों की घंटियों की आवाज़ों के साथ मिलकर मेरे कानों में बज रही थी। पसंद और नापसंद तेज़ खुशबू खिड़की से होकर भीतर आ रही थी। पकौड़े और निहारी की, जो बाबा को बहुत पसंद थी। मसालेदार खुशबू डीजल के धुएं, सड़ांध, कूड़े और मल की बदबू के साथ बुरी तरह घुल मिल गई थी। थोड़ा पीछे लाल ईंटों से बने पेशावर विश्वविद्यालय को छोड़कर अब हम एक ऐसे इलाके में दाखिल हुए हैं जिसे मेरा बातूनी ड्राइवर अफगान टाउन कहता है। मैं मिठाई की दुकानों और दरी बेचने वालों को देखता हूँ। कबाब की दुकानें, सिगरेट बेचते धूल भरे बच्चे, छोटे छोटे रेस्टोरेंट जिनकी खिड़कियों पर अफ़गानिस्तान के नक्शे पेंट किए हुए हैं और उन्हीं के साथ साथ गैर कानूनी सहायता एजेंसियाँ। तुम्हारे बहुत सारे भाई इस इलाके में हैं यार, उन्होंने बिजनेस शुरू कर दिए हैं, लेकिन उनमें से अधिकतर बहुत गरीब हैं। वो अफसोस करते हुए आह भरता है। बहरहाल हम पहुंच रहे हैं। मैंने रहीम खान से उन्नीस सौ इक्यासी में अपनी आखिरी मुलाकात के बारे में सोचा, जिस रात बाबा और मैं काबुल से भागे थे। वो हमें अलविदा कहने आए थे। मुझे याद है कि बाबा और वो कोठरी में गले मिलकर रो रहे थे। जब बाबा और मैं अमेरिका पहुँचे तो उनमें और रहीम खान में बातचीत होती रही थी। वो साल में चार पांच बार बात करते थे। कभी कभी बाबा मुझे भी फ़ोन पकड़ा देते थे। आखिरी बार मैंने रहीम खान से बाबा के मरने के कुछ ही समय बाद बात की थी। बाबा के मरने की खबर काबुल पहुंची थी और उन्होंने फ़ोन किया था। हम कुछ ही मिनटों तक बात कर पाए थे कि लाइन कट गई थी। ड्राइवर ने एक व्यस्त नुक्कड़ के पास एक पतली सी इमारत के किनारे गाड़ी खड़ी कर दी। वहाँ से चक्करदार गलियाँ एक दूसरे से मिल रही थीं। मैंने ड्राइवर को पैसे दिए, अपना एकमात्र सूटकेस उठाया और बारीकी से गड़े गए दरवाजे तक गया।
इमारत में लकड़ी की बालकनियाँ थीं, जिनके शटर खुले हुए थे। अनेक बालकनियों में सूखने के लिए कपड़े टंगे हुए थे। मैं चरमराती हुई सीढ़ियों से होकर दूसरी मंजिल पर पहुँचा। इसके बाद एक मध्यम रोशनी वाले गलियारे से होकर दाहिनी तरफ के दरवाजे, आखिरी दरवाजे तक गया। मैंने अपने हथेली में पकड़े पुर्जे पर लिखे पते की जांच की और इसके बाद मैंने दरवाज़ा खटखटाया। चमड़ी और हड्डियों से बनी एक चीज़ ने दरवाज़ा खोला। वो रहीम खान लग रहे थे। सान होसे स्टेट में रचनात्मक लेखन का टीचर मुहावरों के बारे में कहता था, उनके प्ले की तरह बचो। इसके बाद वो अपने ही चुटकुले पर हंसता था। क्लास उसके साथ हंसती थी। लेकिन मैं हमेशा सोचता था कि मुहावरे बेकार ही बदनाम हैं। घिसे पिटे शब्दों का असर उन्हें कहने के तरीके पर निर्भर करता है। मिसाल के लिए कमरे में हाथी का मुहावरा। इसका मतलब है कि कोई बात या चीज़ इतनी जाहिर है कि आप उसे नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जब मैं रहीम खान से फिर मिला तो उस पल के बारे में बताने के लिए मेरे पास इस मुहावरे से बेहतर कोई शब्द नहीं था। हम दीवार से लगकर एक पतली सी चटाई पर बैठे। हमारे सामने एक खिड़की थी जिससे नीचे शोर भरी गली दिख रही थी। धूप भीतर आ रही थी और फर्श पर बिछे अफगानी गलीचे पर एक तिकोनी शक्ल बना रही थी। मुड़ने वाली दो कुर्सियाँ एक दीवार से लगाकर खड़ी की गई थीं और तांबे का एक छोटा समोवार दूसरी तरफ कोने में रखा हुआ था। मैंने उसमें से चाय डाली। आपने मुझे कैसे खोजा? मैंने पूछा। अमेरिका में लोगों को खोजना मुश्किल नहीं है। मैंने अमेरिका का एक नक्शा खरीदा और उत्तरी कैलिफोर्निया की जानकारी जुटाई। उन्होंने कहा, तुम्हें बड़ा हो गया देखना शानदार और अजीब है। मैं मुस्कुराया और चाय में चीनी के तीन टुकड़े डाले। मुझे याद आया कि वो काली और कड़वी चाय पसंद करते थे। बाबा को आपको बताने का मौका नहीं मिला, लेकिन मैंने पंद्रह साल पहले शादी कर ली थी। सच तो ये है कि दिमाग में कैंसर की वजह से बाबा चीज़ें भूलने लगे थे। तुम शादीशुदा हो? किससे की शादी? उसका नाम सुरैया ताहिरी है। मैंने उसके बारे में सोचा। वो घर पर मेरे बारे में परेशान हो रही होगी। मुझे अच्छा लगा कि वो अकेली नहीं थी। ताहिरी वो किसकी बेटी है? मैंने उन्हें बताया। उनकी आंखें चमक उठी। ओ हो हाँ, मुझे अभी याद आया। जनरल ताहिरी की ही शादी शरीफ जान की बहन से हुई थी ना? क्या नाम था उनका? जमीला जान। हम्म, ठीक, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। बहुत पहले अमेरिका जाने से पहले मैं काबुल में शरीफ जान को जानता था। वो आईएस के लिए कई सालों से काम में काम कर रहे हैं। वो ढेर सारे अफ़गानी मामले देख रहे हैं।
हाँ, उन्होंने हाँ भरी। क्या तुम्हारे और सुरैया जान के बच्चे हैं? नहीं। ओह, उन्होंने अपनी चाय सुड़की और कुछ नहीं पूछा। मैं जितने लोगों से मिला हूँ उनमें रहीम खान हमेशा सबसे सहज रहने वाले आदमी थे। मैंने उन्हें बाबा के बारे में ढेर सारी बातें बताई, उनके काम के बारे में, कबाड़ी बाज़ार के बारे में। मैंने उन्हें बताया कि कैसे आखिर में वो खुशी खुशी मरे। मैंने उन्हें अपनी पढ़ाई और अपनी किताबों के बारे में बताया। अब तक मेरी चार किताबें छप चुकी थीं। वो इस पर मुस्कुराए। उन्होंने बताया कि उन्हें इस पर कभी संदेह नहीं रहा। मैंने उनकी दी हुई चमड़े की जिल्द वाली नोटबुक में लिखी कहानियों के बारे में उन्हें बताया, लेकिन उन्हें नोटबुक के बारे में याद नहीं था। अब बातचीत अनिवार्य रूप से तालिबान की तरफ मुड़ गई। क्या हालात उतने ही बुरे हैं जितने मैंने सुना है? मैंने कहा। ना, ये और भी बदतर हैं, कहीं बदतर, उन्होंने कहा। वे आपको आदमी नहीं बनने देते। उन्होंने अपनी दाहिनी आंख के ऊपर एक जख्म का निशान दिखाया। वो उनकी घनी बाहों को काटते हुए ऊपर को चला गया था। मैं उन्नीस सौ अट्ठानवे में गाजी स्टेडियम में फुटबॉल का खेल देख रहा था। मुझे लगता है कि मैच काबुल और मज़ार शरीफ के बीच में था। खैर जो भी हो, जो लोग खेल रहे थे उन्होंने शॉर्ट्स पहनने की इजाज़त नहीं थी। मेरा अंदाज़ा है कि उसे बेशर्मी माना जाता। <laughs> वो एक थकान भरी हंसी हंसे। खैर, काबुल ने गोल किया तो मेरे पास बैठा आदमी ज़ोर से चिल्लाया। अचानक एक आदमी जो देखने में मुश्किल से अठारह का लग रहा था और गलियारे में गश्त कर रहा था, मेरे पास आया और उसने मेरी ललाट पर कलाशनिकोव के कुंदे से मारते हुए कहा, दोबारा चिल्लाओगे तो तुम्हारी जीभ काट लूँगा, बूढ़े गधे। रहीम खान ने गांठों वाली उंगलियों से निशान को सहलाते हुए कहा, मैं उसके दादा जितना बूढ़ा था, मैं वहीं बैठा रहा। मेरे चेहरे से खून रिस रहा था और मैं मैं उस कुत्ते के बच्चे से माफ़ी मांग रहा था। मैंने और चाय डाली। रहीम खान ने कुछ और बातें की। इनमें से अधिकतर के बारे में मैं जानता था, कुछ के बारे में मैं नहीं जानता था। उन्होंने मुझे बताया कि वो बाबा के घर में उन्नीस सौ इक्यासी से रह रहे थे। बाबा और उनके बीच ये तय हुआ था, ये बात मैं जानता था। काबुल से भागने से फ़ौरन पहले बाबा ने वो घर रहीम खान को बेच दिया था। बाबा उन दिनों सोचते थे कि अफ़गानिस्तान की मुश्किलें हमारे जीने के तरीके में कुछ दिनों की खलल थी। वो सोचते थे कि कुछ ही समय में वजीर अकबर खान वाले घर में दावतें और पगमान में पिकनिकें ज़रूर शुरू हो जाएंगी, इसलिए उन्होंने रहीम खान को वो घर देख रेख करने के लिए सौंप दिया था।
रहीम खान ने बताया कि कैसे उन्नीस सौ बयानवे से उन्नीस सौ छियानवे के बीच उत्तरी गठबंधन के काबुल पर कब्जा कर लेने के बाद अलग अलग धड़े काबुल के अलग अलग हिस्से पर दावा पेश करने लगे थे। अगर तुम्हें शारे नौ के कारते परवान में दरी खरीदने जाते तो तुम्हें किसी निशानेबाज की गोली लगने या रॉकेट से उड़ जाने का खतरा रहता। इसके अलावा तुम्हें कई सारी जांच चौकियों को पार करना पड़ता। हाँ, एक मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले तक जाने के लिए सचमुच वीज़ा की ज़रूरत पड़ती थी। इसलिए लोग घरों में ही रहते थे और दुआ करते थे कि कोई रॉकेट आकर उनके घर पर न गिर जाए। उन्होंने मुझे बताया कि कैसे लोगों ने अपने घरों की दीवारों में छेद बना लिए थे ताकि वो उन छेदों से होकर ही ब्लॉकों में आ जा सकें और उन्हें ख़तरनाक गलियों में ना जाना पड़े। आपने छोड़ क्यों नहीं दिया? मैंने कहा। काबुल मेरा घर था और अब भी है। वो हंसे। तुम्हें वो सड़क याद है जो तुम्हारे घर से किशला तक जाती थी, इस्तकलाल स्कूल के बगल में फौजी बैरकों तक? हाँ, ये स्कूल जाने का छोटा रास्ता था। मुझे वो दिन याद आया जब हसन और मैं इसे पार कर रहे थे और फौजियों ने हसन की माँ के बारे में हसन को छेड़ा था। बाद में हसन फिल्म देखते हुए रोया था और मैंने उसे बाहों में भर लिया था। जब तालिबान दाखिल हुए और गठबंधन को काबुल के बाहर खदेड़ खदेड़ दिया गया तो मैं दरअसल सड़क पर नाचा था, रहीम खान ने कहा। और मेरी मानो, मैं अकेला नहीं था। लोग चमन में, देह माजंग में जश्न मना रहे थे और सड़कों पर तालिबान को मुबारकबाद दे रहे थे। वे उनकी तोपों पर चढ़ रहे थे और उनके साथ फ़ोटो खिंचवा रहे थे। लोग लगातार चलने वाली लड़ाई से आजिज़ आ गए थे। वे रॉकेट से, गोलीबारी से, धमाकों से आजिज़ आ गए थे। वे गुलबुद्दीन और उसके साथियों द्वारा हर एक चलती हुई चीज़ पर गोली चला देने से थक गए थे। गठबंधन ने काबुल को रूसियों से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। उन्होंने तुम्हारे अब्बा का बनाया यतीम खाना गिरा दिया, तुम्हें पता है? क्यों? मैंने कहा। वो यतीम खाना क्यों गिराएंगे? मुझे यतीम खाना शुरू होने के दिन बाबा के पीछे बैठना याद आया। हवा का उनकी टोपी उड़ा देना और इस पर सबका हंस पड़ना याद आया। और फिर याद आया कि उनका भाषण ख़त्म करने पर सारे लोगों का खड़े होकर तालियां बजाना, और अब वो महज मलबे का एक और ढेर था। वो सारे रुपए जो बाबा ने खर्च किए, वो सारी रातें जो उन्होंने नक्शा बनाते हुए गुजारी, वो सारे दौरे जो वे इसलिए करते कि हर ईंट, हर एक बीमे, हर एक ब्लॉक सही जगह पर रखी जाए। और यतीम खाना गिरने के साथ जो नुकसान हुआ उसके बारे में तुम जानना नहीं चाहोगे आमिर जान? जानते हो उस यतीम खाने के मलबे में क्या चीज़ें भरी हुई थी? बच्चों की लाशें।
तो जब तालिबान आए, वो हीरो थे, रहीम खान ने कहा। आखिरकार अमन आया? हाँ, उम्मीद एक अजीब चीज़ है, आखिरकार अमन, लेकिन किस कीमत पर? हूँ? अचानक रहीम खान पर खांसी का एक तेज़ दौरा पड़ा। उनकी देह आगे पीछे हिलने लगी। उन्होंने अपना मुंह रुमाल से साफ किया। वो लाल हो रहा था। मुझे लगा कि उस चीज़ के बारे में बातें करने का यही मौका है जिसे हम नज़रअंदाज कर रहे थे, लेकिन करना मुश्किल था। कैसे हैं आप? मैंने पूछा। मेरा मतलब सचमुच कैसे हैं आप? असल में मैं मर रहा हूँ, उन्होंने घड़घड़ाती हुई आवाज़ में कहा। खांसी का एक और दौरा पड़ा। रुमाल थोड़े और खून में संग गया। उन्होंने अपना मुंह पोंछा। अपनी आस्तीन से उन्होंने अपनी बाहों और धंस गई कनपटियों का पसीना पोंछा। उसके बाद मुझे एक नज़र देखा। जब उन्होंने सर हिलाया तो मैं जानता था उन्होंने मेरे चेहरे पर सवाल पढ़ लिया है। ज़्यादा दिन नहीं, उन्होंने सांस ली। कितने दिन? उन्होंने कंधे झटके, फिर खांसे। <coughs> मुझे नहीं लगता कि मैं इन गर्मियों का अंत देख पाऊँगा। आप मेरे साथ घर चलिए, मैं आपको अच्छे डॉक्टर से दिखाऊंगा। हर समय नए नए इलाज आते रहते हैं, नई दवाइयाँ और इलाज हैं। मैं आपको दाखिल करा दूंगा किसी। मैं जानता था मैं बेकार ही बोल रहा था, लेकिन ये रोने से बेहतर था जो मुझे आ रहा था। वो फुहड़ तरीके से हंसे। इससे जाहिर हुआ कि उनके नीचे के दांत टूट चुके हैं। मैंने जितनी हंसी सुनी है उनमें ये सबसे उकताई हुई हंसी थी। देखता हूँ अमेरिका ने तुम में उम्मीदें भर दी हैं। ये उसने अच्छा किया है, बहुत अच्छा। हम अफ़गान उदासी में रहने वाले लोग हैं, नहीं? अक्सर हम गमखोरी और ख़ुद से हमदर्दी दिखाकर खुश रहते हैं। हमने नुकसानों के आगे घुटने टेक दिए हैं। हमने इसे ज़िंदगी की सच्चाई के रूप में अपना लिया है, बल्कि इसे हम ज़रूरी तक मानते हैं। हम कहते हैं कि ज़िंदगी चलती रहती है, लेकिन मैं यहाँ किस्मत के आगे घुटने नहीं टेक रहा हूँ। मैं व्यवहारिक हो रहा हूँ। मैंने यहाँ अनेक अच्छे डॉक्टरों को दिखाया है और उन सब ने एक ही जवाब दिया है। मैं उन पर भरोसा करता हूँ और उनकी बातों का यकीन करता हूँ। खुदा की मर्जी भी कोई चीज़ होती है ना? नहीं, बात यह है कि आप क्या करते हैं और क्या नहीं करते। रहीम खान हंसे। <laughs> अभी तुम अपने अब्बा की तरह बोले। मुझे उनकी बहुत कमी महसूस होती है, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी होती है आमिर, ये सचमुच होती है। इसके अलावा मैंने दूसरी वजह से तुम्हें यहाँ आने को कहा था।
हाँ, ये सही है। मैं चले जाने से पहले तुमसे मिलना चाहता था, लेकिन कुछ और बात भी थी। क्या बात है? तुम जानते हो, तुम्हारे जाने के बाद सारे समय मैं तुम्हारे अब्बा के घर में रहा। हाँ, मैं वहाँ पूरा समय अकेले नहीं रहा। हसन वहाँ मेरे साथ रहता था। हसन, मैंने कहा। अंतिम बार मैंने कब ये नाम लिया था? अपराध बोध के वो पुराने कंटीले तार मुझे फिर से चुभने लगे, मानो मैंने ये नाम लेकर जादू के असर को ख़त्म कर दिया हो। वे मुझे तंग करने के लिए फिर से आज़ाद हो गए हों। अचानक रहीम खान के छोटे से फ्लैट की हवा बहुत भारी और बहुत गर्म लगने लगी। लगा कि उसमें सड़क से उठने वाली गंध भी बढ़ रही है। मैंने तुम्हें पहले भी ये लिख कर बताना चाहा था, लेकिन मुझे पक्का पता नहीं था कि तुम जानना चाहते थे। क्या मैं गलत था? सच्चा जवाब था नहीं, झूठा जवाब था हाँ। मैंने इन दोनों के बीच में जगह बनाई। मैं नहीं जानता। उन्होंने रुमाल पर थोड़ा और खून थूका। जब उनका सर थूकने के लिए झुका तो मैंने उनकी खोपड़ी में घाव देखा। मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया क्योंकि मैं तुमसे कुछ मांगने जा रहा हूँ। मैं कहने जा रहा हूँ कि तुम मेरे लिए कुछ करो, लेकिन मैं ये कहने से पहले तुम्हें हसन के बारे में बताना चाहता हूँ। तुम समझ रहे हो? हाँ, मैं तुम्हें उसके बारे में बताना चाहता हूँ। मैं हर चीज़ बताना चाहता हूँ। तुम सुनोगे? मैंने सर हिलाया। इसके बाद रहीम खान ने थोड़ी और चाय पी। उन्होंने अपना सर दीवार से टिका दिया और बात शुरू की। हज़ाराजात जाकर उन्नीस सौ छियासी में हसन को तलाश करने की ढेर सारी वजह थी। सबसे बड़ी वजह थी कि अल्लाह माफ़ करे, मैं अकेला था। तब तक मेरा अधिकतर दोस्त और रिश्तेदार या तो मारे गए थे या पाकिस्तान या ईरान चले गए थे। जिस शहर में मैंने पूरी ज़िंदगी गुजारी थी, उस शहर में मैं अब मुश्किल से ही किसी को जानता था। हर आदमी भाग गया था। मैं कारते परवान इलाके में घूमता तो किसी को पहचान नहीं पाता। याद है पुराने दिनों में उस जगह पर तरबूजे बिकते थे? अब वहाँ कोई सलाम करने वाला नहीं था, साथ बैठकर कोई चाय पीने वाला नहीं था। अब वहाँ ऐसा कोई नहीं था जिसके साथ बैठकर कहानियाँ सुनाई जाएं। बस रूसी फौजी गलियों में गश्त करते थे। इसलिए आखिरकार मैंने शहर में जाना ही बंद कर दिया। मैं पूरे दिन तुम्हारे अब्बा के घर में रहता था। ऊपर स्टडी में बैठा तुम्हारी अम्मी की पुरानी किताबें पढ़ता था या फिर खबरें सुनता था और टीवी पर कम्युनिस्ट प्रोपेगेंडा देखता था। फिर मैं नमाज़ पढ़ता था। इसके बाद कुछ बना कर खाता था और फिर कुछ पढ़ता था। फिर नमाज़ पढ़ता और सो जाता। सुबह उठता, नमाज़ पढ़ता और फिर सारे दिन वही चीज़ें दोहराता रहता था।
गठिया की वजह से मुझे घर की देखभाल करने में मुश्किल होती जा रही थी। मेरे घुटने और पीठ दुखने लगे थे। सुबह उठने के बाद मुझे अपने जोड़ों की जकड़न दूर करने में एक घंटा लगता था। खासकर सर्दियों में मुश्किलें बढ़ जाती। मैं तुम्हारे अब्बा के घर को सड़ने नहीं देना चाहता था। उस घर में मैंने कितने अच्छे वक्त देखे थे। इतनी सारी यादें थी उस घर के साथ आमिर जान। ये ठीक नहीं था। तुम्हारे अब्बा ने उस घर का नक्शा खुद बनाया था। उन्हें इससे बेहद लगाव था। और इसके अलावा जब वो और तुम पाकिस्तान के लिए रवाना हुए तो मैंने उनसे वादा किया था कि मैं उसकी देखभाल करूँगा। और अब अब बस ये घर था और मैं था और मैंने पूरी कोशिश की। मैं हर कुछ दिनों में पौधों को पानी देने की कोशिश करता, लॉन की घास काटता, फूलों की देख रेख करता, जिन्हें मरम्मत की ज़रूरत होती उन चीज़ों की मरम्मत करता। लेकिन तब भी मैं अब एक नौजवान आदमी तो नहीं था। लेकिन तब भी मैंने उसकी देखभाल कर ली होती, कम से कम कुछ समय तक तो चला ही लिया होता। लेकिन जब तुम्हारे अब्बा की मौत की खबर मुझे मिली तो पहली बार मैंने उस घर में भयानक अकेलापन महसूस किया। एक ऐसा खालीपन जो बर्दाश्त से बाहर था। तो एक दिन मैंने वो एक कार में तेल भरवाया और हज़ारा जात गया। मुझे याद था, जब अली ने घर छोड़ दिया था तो तुम्हारे अब्बा ने बताया था कि वो और हसन बामियान के ठीक बाहर एक छोटे से गांव में चले गए हैं। मुझे जहाँ तक याद था कि वहाँ अली का रिश्ते का कोई भाई था। मुझे इसका पता नहीं था कि हसन अब भी वहाँ था कि नहीं। मैं ये भी नहीं जानता था कि वहाँ कोई उसके बारे में जानता भी था या नहीं। आखिर हली, अली और हसन को तुम्हारे अब्बा का घर छोड़े दस साल हो चुके थे। हसन उन्नीस सौ छियासी में बड़ा हो चुका होगा, बाईस तेईस साल का बड़ा आदमी, अगर वो ज़िंदा भी था। बात ये थी कि रूसियों ने हमारे बहुत सारे नौजवानों को मार डाला था। उन्होंने हमारे वतन के साथ जो किया उसके लिए वो जहन्नुम की आग में जले। मुझे तुम्हें ये बात नहीं बतानी, लेकिन खुदा की मेहरबानी, मैंने उन्हें तलाश लिया। मैंने बहुत कम कोशिशें मुझे करनी पड़ी। मैंने बस बामियान जाकर लोगों से कुछ सवाल किए और उन्होंने उसके गांव का रास्ता बता दिया। मुझे उसका नाम तक नहीं याद है। मुझे नहीं याद आ रहा कि कभी उसका कोई नाम भी था या नहीं, लेकिन मुझे ये याद है कि वो चिलचिलाती हुई गर्मियों का एक दिन था। मैं गड्ढों और धूल से भरी एक सड़क पर चल रहा था, जिसके दोनों तरफ धूप में झुलसी झाड़ियाँ, गांठदार और कटीले पेड़ और मुरझाई हुई घास थी। मैंने रास्ते में एक मरा हुआ गधा पड़ा देखा जो सड़ रहा था, और तब मैं जब उस पड़ती ज़मीन के बीच दाहिने तरफ कोने पर मुड़ा तो मैंने मिट्टी की झोपड़ियाँ देखी। उनके पार खुला आसमान था और नुकीले दांतों जैसे पहाड़ खड़े थे।
बामियान में लोगों ने मुझे बताया था कि मैं उन्हें आसानी से खोज लूँगा। उनका घर गांव का अकेला घर है, जिसके दीवारों से घिरा घिरा हुआ एक बगीचा है। मिट्टी की उस छोटी सी दीवार में छेद बने हुए थे। वो एक छोटे से घर से लगी हुई थी, जो एक अच्छी सी झोपड़ी से अधिक नहीं थी। गलियों में बच्चे नंगे पांव टेनिस की फटी हुई गेंद और डंडे से खेल रहे थे। जब मैंने गाड़ी रोकी और इंजन बंद की तो वो मुझे घूरने लगे। मैंने लकड़ी का दरवाज़ा खटखटाया और उसके भीतर दाखिल हुआ। भीतर एक आंगन था जो महज इतना बड़ा था कि उसमें एक सूखा हुआ स्ट्रॉबेरी का पेड़ और नींबू का एक खाली पौधा खड़ा था। कोने में अकासिया के पेड़ की छाँव में एक तंदूर था। मैंने देखा एक आदमी इसके पास झुका हुआ था। वो गुंथी हुई मिट्टी एक लकड़ी की पट्टी पर रख कर उसे तंदूर की दीवारों पर थोप रहा था। जब उसने मुझे देखा तो पट्टी रख दी। वो मेरा हाथ चूमने बढ़ा, जिससे मैंने उसे रोक दिया। तुम्हें देख लेने दो, मैंने कहा। अब वो थोड़ा हटकर खड़ा हो गया। अब वो इतना लंबा लग रहा था, मैं अपने पंजों पर खड़ा हुआ तो भी उसकी ठोड़ी तक ही पहुंच सका। बामियान की धूप में उसकी चमड़ी सख्त हो गई थी। मुझे जितना याद था उसके मुकाबले उसका रंग गहरा हो गया था। इसके सामने के कुछ दांत टूट गए थे। उसकी ठोड़ी पर छुटपुट बाल थे। इन सब के अलावा उसकी वही पतली हरी आंखें थी। उसके ऊपरी होठ पर जख्म का वही निशान था, वही गोल चेहरा और वही मीठी मुस्कान। तुम उसे पहचान लेते आमिर जान, मुझे यकीन है। हम भीतर गए। वहाँ एक नौजवान गोरी हज़ारा औरत कमरे के एक कोने में शॉल सी रही थी। देखने में लग रहा था कि वो गर्भवती थी। ये मेरी बीवी है रहीम खान, हसन ने गर्व से कहा। उसका नाम फरजाना जान है। वो इतनी शर्मीली और विनम्र थी कि उसकी आवाज़ फुसफुसाहट जैसी लग रही थी। उसने मेरे आगे अपनी भूरी आंखें नहीं उठाई, लेकिन वो जिस तरह हसन हसन को देख रही थी उससे जाहिर था कि वो खुश और खुददार औरत है। बच्चा कब होने वाला है? मैंने मिट्टी के उस कमरे में थोड़ा सहज होने पर पूछा। उस कमरे में कुछ भी नहीं था, बस एक घिसा हुआ गलीचा था, कुछ बर्तन थे, चटाइयों का एक जोड़ा था और एक लालटेन थी। इंशाअल्लाह इन सर्दियों में, हसन ने कहा। मैं एक लड़के के लिए दुआ कर रहा हूँ ताकि अब्बा का नाम चलता रहे। अली की बात कर रहे हो, कहाँ है वो? हसन ने नज़र झुका ली। उसने मुझे बताया कि अली और उसका रिश्ते का भाई, जिसका ये घर था, दो साल पहले बामियान के ठीक बाहर एक बारूदी सुरंग में मारे गए। बारूदी सुरंग, क्या अफगान में मरने का और भी तरीका बचा है? पता नहीं कैसे।
एक पागलपन भरा ख्याल मेरे मन में आया कि अली की पोलियों की मारी दाहिनी मुड़ी हुई टांग ने ही अली को धोखा दिया होगा और वही टांग बारूदी सुरंग पर पड़ी होगी। मुझे अली के मरने की बात सुनकर गहरा दुख हुआ। मुझे पता है कि तुम्हारे अब्बा और मैं एक साथ बड़े हुए हैं और जहाँ तक मुझे याद है, अली उनके साथ रहा था। मुझे वो साल याद है जब हम सब छोटे थे और अली को पोलियो हुआ था। तब वो मरने मरने को हो गया था। तब तुम्हारे अब्बा पूरे घर में रोते हुए घूमते थे। फरजाना ने हमारे लिए सेम, शलजम और आलू का शोरबा बनाया। हमने अपने हाथ धोए और तंदूर से ताज़ा निकाले नान को शोरबे में डुबाया। पिछले कई महीनों में ये मेरा सबसे अच्छा खाना था। उसी समय मैंने हसन को अपने साथ काबुल चलने को कहा। मैंने घर के बारे में बताया। उसे बताया कि मैं अकेले अब उसकी देखभाल नहीं कर सकता था। मैंने उसे कहा कि मैं अच्छे पैसे दूंगा, वो और उसकी खानम आराम से रहेंगी। उन्होंने एक दूसरे को देखा और कुछ नहीं कहा। बाद में जब मैंने हाथ धोए और फरजाना ने हमें अंगूर दिए तो हसन ने कहा कि ये गांव ही उसका घर है। उसने और फरजाना ने वहाँ अपने लिए ज़िंदगी बसा ली थी। और बामियान यहाँ से इतना नज़दीक है, हम वहाँ लोगों को जानते हैं। माफ़ कीजिए रहीम खान, मैं गुजारिश करता हूँ कि आप मेरी बात समझेंगे। बेशक, मैंने कहा, तुम्हें किसी बात के लिए गुजारिश करने की ज़रूरत नहीं है, मैं समझता हूँ। शोरबे के बाद हम चाय पी रहे थे जब हसन ने तुम्हारे बारे में पूछा। मैंने उसे बताया कि तुम अमेरिका में हो, लेकिन मैंने उसे बताया कि मैं ज़्यादा नहीं जानता। हसन ने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पूछा। क्या तुम्हारी शादी हो गई है? क्या तुम्हारे बच्चे हैं? तुम कितने बड़े हो गए हो? क्या तुम अब भी पतंगे उड़ाते हो और फिल्में देखने जाते हो? क्या तुम खुश हो? उसने बताया कि उसने बामियान में एक पुराने फ़ारसी के उस्ताद से दोस्ती कर ली थी और उसने उसे लिखना पढ़ना सिखा दिया था। अगर वो तुम्हें कोई चिट्ठी लिखे तो क्या मैं उसे तुम्हें भेज दूँगा? अब मुझे क्या लगता है कि तुम भी उसे लिखकर जवाब दोगे? मेरी तुम्हारे अब्बा के साथ फ़ोन पर जो बातें होती रही थीं उनसे जो मैं जानता था उसे बताया, लेकिन मैं अधिकतर नहीं जानता था कि उसे कैसे जवाब देना है। इसके बाद उसने मुझसे तुम्हारे अब्बा के बारे में पूछा। जब मैंने उसे बताया तो उसने अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया और रोने लगा। इसके बाद पूरी रात वो बच्चों की तरह रोता रहा। उन्होंने मुझे वहाँ रुकने के लिए ज़िद किया। फरजाना ने मेरे लिए खाट लगाई और कुएं का एक गिलास पानी मेरे पास रख गई कि कहीं मुझे रात में प्यास लगने पर ज़रूरत पड़ेगी। सारी रात मैं उसे और हसन के साथ फुसफुसा कर बातें करता और हसन को रोता हुआ सुनता रहा। सुबह में हसन ने मुझे बताया कि उसने और फरजाना ने काबुल जाने का फ़ैसला किया है।
मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था, मैंने कहा। तुम सही थे हसन जान, तुम्हारी यहाँ एक ज़िंदगी है। ये मेरी गुस्ताखी होगी कि मैं तुम्हें कहूँ सब कुछ छोड़ दो, मुझे माफ़ कर दो। हमारे पास छोड़ने के लिए बहुत कुछ नहीं है रहीम खान, हसन ने कहा। उसकी आंखें अब भी लाल और सूजी हुई थीं। हम आपके साथ चलेंगे, हम घर की देख रेख करने में आपकी मदद करेंगे। तुम पूरे यकीन के साथ कह रहे हो? उसने सर झुका लिया और सर को हिलाया। आगा साहब मेरे दूसरे अब्बा की तरह थे, खुदा करे उन्हें चैन नसीब हो। उन्होंने अपना सामान कुछ फटे हुए गलीचों में लपेट कर बांध लिया। हमने वो गठरियाँ बुइक में रखी। हसन घर की दहलीज पर खड़ा हुआ और कुरान उठाकर खड़ा हो गया। उसने हमने उसे चूमा और उसके नीचे से गुजरे। इसके बाद हम काबुल के लिए रवाना हुए। मुझे याद है जब मैं गाड़ी घुमा रहा था तो हसन ने पीछे मुड़कर आखिरी बार अपने घर को देखा। जब हम काबुल पहुँचे तो मैंने पाया कि हसन का इरादा घर के भीतर आने का नहीं था। लेकिन सारे कमरे खाली हैं हसन जान, उनमें कोई नहीं रहने जा रहा। लेकिन वो नहीं माना। उसने कहा कि यह एहतराम का मामला है। वो और फरजाना मिलकर अपना सामान पिछवाड़े की इस झोपड़ी में ले गए जहाँ वो पैदा हुआ था। मैंने उनसे गुजारिश की कि वो कम से कम ऊपर के मेहमान खानों में से किसी में रह ले, लेकिन हसन ने एक नहीं सुनी। आमिर आगा क्या सोचेंगे? वो क्या सोचेंगे जब जंग ख़त्म हो जाने पर वो काबुल लौटेंगे और पाएंगे कि मैंने घर में उनकी जगह हथिया ली है। इसके बाद अगली सुबह से उसने तुम्हारे अब्बा के लिए अगले चालीस दिनों तक मातम के काले कपड़े पहने। मैं नहीं चाहता था कि वो सारा काम करे, लेकिन वो दोनों खाना बनाते थे, सारे घर की सफाई करते थे। हसन बागीचे में फूलों की देखरेख करता, वो उनकी जड़ों में पानी देता, मुरझाई हुई पत्तियां हटाता। उसने गुलाब की झाड़ियाँ लगाई थी। उसने सारा घर पेंट किया। वो घर के उन कमरों में भी झाड़ू लगाता था जिनमें कोई बरसों से नहीं सोया था। वो खाली पड़े उन बाथरूम को साफ़ करता जिनमें बरसों से कोई नहाया नहीं था। मानो वो किसी के लौटने के लिए घर को तैयार कर रहा हो। आमिर जान, क्या तुम्हें वो दीवार याद है जहाँ तुम्हारे अब्बा ने मक्का की कतारें बोई थी, जिसे तुम और हसन बीमार मक्के की दीवार कहते थे? उस साल पतझड़ में आधी रात को गिरे एक रॉकेट ने उस हिस्से की पूरी दीवार को तोड़ दिया था। हसन ने वो दीवार अपने हाथ से फिर से बनाई। एक एक ईंट उसने खुद रखी और दीवार फिर से खड़ी की। अगर वो मेरे साथ नहीं आए होते तो मुझे नहीं पता मैंने कैसे किया होता। इसके बाद उस पतझड़ में फरजाना ने एक लड़की को जन्म दिया, लेकिन वो पैदा होते ही मर गई। हसन ने उस बच्ची के बेजान चेहरे को चूमा और हमने मिलकर उसे पिछवाड़े में स्वीट ब्रियल की झाड़ियों के करीब दफना दिया। हमने उसकी छोटी सी कब्र को बेद मजनू के पत्तों से ढक दिया। मैंने उसके लिए दुआ मांगी। फरजाना पूरे दिन झोपड़ी में बैठी रोती रही, एक माँ की रुलाई।
एक माँ की रुलाई दिल को तोड़ देने वाली रुलाई होती है आमिर जान। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि तुम्हें कभी इसे ना सुनना पड़े। उस घर की झोपड़ी के बाहर जंग तेज हो रही थी, लेकिन तुम्हारे अब्बा के घर में हम तीनों ने अपनी एक जन्नत बना ली थी। 1980 की दहाई के आखिरी दिनों में मेरी नज़र कमज़ोर होने लगी थी, इसलिए हसन तुम्हारी अम्मी की किताबें पढ़कर मुझे सुनाता। जब फरजाना रसोई में खाना बना रही होती तो हम कोठरी में स्टोव के पास बैठते और हसन मुझे मसनवी या खयाम की शायरी पढ़कर सुनाता। हर सुबह हसन स्वीट ब्रियल की झाड़ियों के पास उस छोटी सी कब्र पर फूल रख कर आता। 1990 की शुरुआत में फरजाना के पाँव फिर भारी हुए। उसी साल जब गर्मियाँ आधी गुजर चुकी थीं तो एक सुबह आसमानी बुरके में एक औरत ने सामने का दरवाज़ा खटखटाया। जब मैं दरवाजे तक गया तो मैंने पाया कि वो अपने पैरों पर डोल रही है, मानो वो इतनी कमज़ोर हो कि खड़ी नहीं रह सकती। मैंने उससे पूछा कि उसे क्या चाहिए, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। तुम कौन हो, मैंने कहा, लेकिन वो वहीं राहदरी में गिर पड़ी। मैंने हसन को पुकारा और उसकी मदद से हम उस औरत को भीतर बैठक में ले आए। हमने उसे एक सोफे पर लिटा दिया और उसका बुर्का हटाया। हमने पाया कि उस औरत के दांत नहीं थे और बालों में जटाएँ पड़ रही हुई थी। उसके हाथों में भी गांठें थीं। उसे देखने से लग रहा था कि उसने कई दिनों से खाना नहीं खाया है, लेकिन सबसे बदतर उसके चेहरे की हालत थी। किसी ने उसके चेहरे को छुरी से गोद डाला था और आमिर जान, यहाँ वहाँ कटे के घाव थे। एक घाव तो गाल से लेकर बालों तक लंबा था। इससे उसकी बाईं आँख भी कट गई थी। ये बहुत भयानक था। मैंने उसकी भौहों को गीले कपड़े से पोंछा। इस पर उसने आंखें खोली। हसन कहाँ है? वो फुसफुसाई। मैं यहीं हूँ, हसन ने कहा। उसने उस औरत का हाथ अपने हाथों में लेकर दबाया। उसकी अच्छी आंख हसन पर फिरी। मैं इतने दिनों से और इतनी दूर से चलकर आई हूँ ताकि तुम्हें देख सकूँ कि तुम सचमुच उतने ही अच्छे हो या नहीं जितने अच्छे तुम मेरे सपनों में हो। और तुम अच्छे से हो, बल्कि उससे भी ज़्यादा। उसने हसन का हाथ अपने जख्मी चेहरे पर फिराया। मेरी खातिर मुस्कुराओ हसन। हसन मुस्कुराया। अब वो बूढ़ी औरत रोने लगी। तुम्हारी मुस्कान मेरे जैसी है, क्या तुम्हें ये बात किसी ने बताई? और मैं तुम्हें रख नहीं सकी। अल्लाह माफ़ करे, मैं तुम्हें रख तक अपने पास नहीं रख सकी। 1964 में गाने नाचने वालों के दल के साथ गायब हो जाने के बाद हम में से किसी ने सनोबर को नहीं देखा था। वह हसन को पैदा करने के कुछ ही दिनों बाद चली गई थी। हामिद, तुमने उसे कभी नहीं देखा, लेकिन अपनी जवानी में वो बेहद खूबसूरत थी। वो मुस्कुराती तो गालों में गड्ढे बनते। उसका चलना देखकर लोग पागल हो जाते। गलियों से गुजरने वाला कोई भी मर्द या औरत उसे देखे बिना नहीं रह सकता था। और अब हसन ने उसका हाथ छोड़ दिया और घर से तेज़ी से निकल गया। मैं उसके पीछे गया, लेकिन वो बहुत तेज़ चल रहा था। मैंने उसे पहाड़ियों पर भागते देखा, जहाँ तुम दोनों खेला करते थे। उसके पैरों से धूल उड़ रही थी। मैंने उसे जाने दिया। मैं पूरे दिन सनोबर के साथ बैठा रहा। आसमान नीले से जामुनी हो गया। फिर रात घिर आई और चांदनी में बादल चमकने लगे। हसन अब भी नहीं लौटा था। सनोबर ये कहते हुए रोने लगी कि उसने आकर गलती कर दी। शायद ये छोड़ कर जाने से भी बड़ी गलती थी, लेकिन मैंने उसे रोक लिया। मैं जानता था हसन लौटेगा। वो अगली सुबह लौटा, थका और उबा हुआ लग रहा था, मानो वो पूरी रात नहीं सोया हो। उसने सनोबर के दोनों हाथ पकड़कर उससे कहा कि अगर उसका मन हो तो वो रो सकती है, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है। उसने कहा कि वो अब घर पर है, अपने घर पर अपने परिवार के साथ। हसन ने उसके चेहरे के घावों को छुआ और उसके बालों में हाथ फिराया। हसन और फरजाना ने उसकी बहुत देखभाल की। वो उसे खाना खिलाते और उसके कपड़े धोते। मैंने उसे ऊपर का एक मेहमान खाना दे दिया था। कभी कभी मैं खिड़की से आंगन में देखता तो हसन और उसकी अम्मी को मिलकर टमाटर चुनते या गुलाब गुलाब की झाड़ियों को सलीके से काटते हुए देखता। वे एक दूसरे से बातें कर रहे होते। मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो इन सारे खोए हुए सालों को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। जहाँ तक मैं जानता हूँ, हसन ने कभी अपनी अम्मी से नहीं पूछा कि वो इतने दिनों तक कहाँ रही और उसने घर क्यों छोड़ दिया था। उसकी अम्मी ने भी उसे कभी नहीं बताया। मेरा अंदाज़ा है कि कुछ बातों को कहने की ज़रूरत नहीं होती। 1990 की सर्दियों में सनोबर ने ही हसन के बेटे को पैदा कराया। तब अभी बर्फ़ पड़नी शुरू नहीं हुई थी, लेकिन सर्दियों की हवाएं आंगन में बहने लगी थी। जब हवा चलती तो फूलों के पौधे झुक जाते और पत्तियां सरसराने लगती। मुझे सनोबर का अपने पोते को लिए झोपड़ी से निकलना याद है। उसने उसे ऊनी कंबल में लपेट रखा था। वो फीके आसमान के नीचे चमकती हुई खड़ी थी और उसके गालों पर आंसू बह रहे थे। चुभती हुई ठंडी हवा उसके बाल उड़ा रही थी। उसने बच्चे को अपने हाथों में इस कदर जकड़ रखा था कि मानो वो उसे कभी नहीं छोड़ेगी। इस बार नहीं। उसने उसे हसन को दिया और हसन ने अपने बेटे को मेरे हाथों पर रख दिया। मैंने उस बच्चे के नन्हे कानों में आयतुल कुर्सी पड़ी। उन्होंने उसका नाम सोहराब रखा। तुम जानते हो आमिर जान कि यह शाहनामा का हसन का सबसे प्यारा हीरो था। वो एक खूबसूरत नन्हा सा बच्चा था, चीनी की तरह मीठा। उसमें अपने अब्बा जैसे ही गुण थे। तुम्हें सनोबर को उस बच्चे के साथ देखना चाहिए था आमिर जान। वो बच्चा सनोबर के वजूद का केंद्र बन गया था। वो उसके लिए कपड़े सीती, उसके लिए लकड़ी के टुकड़ों, कपड़ों और सूखी घास के खिलौने बनाती। जब उसे बुखार हुआ तो वो सारी रात जगी रही। उसने तीन दिनों तक खाना नहीं खाया। वो उसकी नज़र उतारने के लिए हंडे में लोबान जलाती। जब सोहराब दो साल का हुआ तो वो उसे सासा कहकर पुकारता।
उन दोनों को कभी अलग नहीं किया जा सकता था। सनोबर उसे चार साल तक होता देखने तक जिंदा रही। एक सुबह वो बिस्तर से नहीं उठी। वो शांत दिख रही थी, मानो अब उसे मरने का अफसोस नहीं था। हमने उसे पहाड़ी पर के कब्रिस्तान में अनार के पेड़ के पास दफना दिया। मैंने उसके लिए दुआ भी पढ़ी। हसन के लिए बहुत बड़ा सदमा था। कोई अपने पास नहीं हो तो जितना दुख होता है, उससे ज़्यादा दुख उसके होने और खो देने से होता है। लेकिन नन्हे सोहराब के लिए तो ये और भी बड़ा दुख था। वो पूरे घर में सासा को खोजते हुए घूमता फिरता। लेकिन तुम जानते हो बच्चे कैसे होते हैं, वो जल्दी भूल जाते हैं। तब तक रूसी हराए जा चुके थे और काबुल में मसूद, रब्बानी और मुजाहिदीनों का बोलबाला था। ये उन्नीस सौ पचानवे की बात है। अलग अलग धड़ों के बीच की लड़ाई भयानक हो गई थी। उन दिनों कोई नहीं जानता कि वो कब मारा जाएगा। हमारे कान गोलों के गिरने की सीटियाँ और गोलीबारी की गड़गड़ाहट सुनने के आदी हो गए थे। हम अक्सर ही लोगों को मलबे के भीतर से लाशें निकालते देखते थे। आमिर जान, कहावतों में जैसा जहन्नुम की बातें कही जाती हैं ना, उन दिनों में काबुल वैसा ही हो गया था। हालांकि हम पर अल्लाह की मेहरबानी थी, वज़ीर अकबर खान इलाके पर उतना हमला नहीं हुआ था, इसलिए हमारी हालत उतनी बुरी नहीं थी जितनी दूसरे मोहल्ले के लोगों की थी। जिन दिनों रॉकेटों का उड़ना या छूटना थोड़ा कम हुआ था और गोलीबारी हल्की पड़ी थी, हसन उन दिनों सोहराब को चिड़ियाघर में मरजान शेर दिखाने ले जाता या फिर वो उसे फिल्में दिखाता। हसन उसे गुलेल चलाना सिखाता। बाद में आठ साल का होने पर वो कमाल का निशाना लगाने लगा था। छत पर खड़े खड़े वो आंगन में खड़े पर रखे अनानास को मार डाल सकता था। हसन ने उसे पढ़ना और लिखना सिखाया। उसका बेटा उसकी तरह बिना पढ़े लिखे बड़ा नहीं होना जा रहा था। उस बच्चे से मेरा गहरा लगाव हो गया था। मैंने उसे पहले कदम उठाते देखा था, उसके पहले शब्द सुने थे। मैंने उसके लिए सिनेमा पार्क के पास की किताब की दुकान से बच्चों की किताबें लाकर दी थी। अब तो उन्होंने उस दुकान को भी तोड़ दिया है। सोहराब उन्हें जल्दी जल्दी पढ़ जाता था। वो मुझे तुम्हारी याद दिलाता था, आमिर जान, तुम जब छोटे थे तुम्हें पढ़ना कितना पसंद था। कभी कभी मैं उसे रातों को पढ़कर सुनाता, उसके साथ पहेलियाँ बूझता। मैंने उसे ताश की तरकीबें सिखाई। हाँ, मुझे उसकी कमी बहुत खलती है। सर्दियों के मौसम में हसन अपने बेटे को पतंग लूटने ले जाता। अब पुराने दिनों जितने पतंग के मुकाबले नहीं होते थे। कोई लंबे समय तक घर के बाहर महफूज नहीं महसूस कर सकता था, लेकिन फिर भी यहाँ वहाँ कुछ मुकाबले होते थे। हसन सोहराब को अपने कंधे पर बिठा लेता और वो दोनों गलियों से धोते हुए, दौड़ते हुए, पतंगे लूटते हुए उन पेड़ों पर चढ़ते जहाँ पतंगे गिर जाती थी। मुझे मुझे तो याद है, तुमको याद है आमिर जान, हसन कितना अच्छा पतंग लूटने वाला था। वो अब भी उतना माहिर था। सर्दियों के आखिर में हसन और सोहराब अपनी लूटी हुई सारी पतंगें मुख्य गलियारे की दीवारों पर तस्वीरों की तरह लटका देते। मैंने तुम्हें बताया कि उन्नीस सौ छियानवे में जब तालिबान हुकूमत में आए और रोज़ रोज़ की लड़ाइयाँ ख़त्म हुई तो हमने जश्न मनाया था। मैंने उस रात घर आने पर हसन को रेडियो सुनते हुए देखा और वो मुझे आज भी याद है। उसकी आंखों में गंभीरता थी। मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ, तो बस उसने अपना सर हिलाया। अब हज़ारा लोगों की खुदा खैर करे रहीम खान साहब, उसने कहा। जंग ख़त्म हो चुकी है हसन, अब अमन होने जा रहा है। इंशाअल्लाह खुशहाली और चैन रहेगा। अब और रॉकेट्स और खून खराबे का डर नहीं और ना ही मातमों का। लेकिन उसने बस रेडियो बंद कर दिया और पूछा कि उसके सोने जाने से पहले मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। कुछ हफ्तों बाद तालिबान ने पतंगबाजी पर रोक लगा दी और दो साल बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्होंने मज़ार शरीफ में हज़ारा लोगों का कत्लेआम किया। रहीम खान ने धीरे से अपने पाँव सीधे किए और खाली दीवार से टेक लगा ली। वो बड़ी सावधानी से हिलडुल रहे थे, मानो जरा सी भी हरकत से दर्द फूट पड़ता हो। बाहर एक गधा रैंक रहा था और कोई उर्दू में चिल्ला कर कुछ कह रहा था। सूरज ढलने लगा था और लाल रोशनी उस जर्जर इमारत की दरारों से भीतर झांक रही थी। मेरा दिल फिर दुखने लगा। वो सारे जुर्म जो मैंने उन सर्दियों में और उसके बाद की गर्मियों में किए थे, टीसने लगे। मेरे दिमाग में वो नाम बजने लगे, हसन, सोहराब, अली, फरजाना और सनोबर। रहीम खान से अली का नाम सुनना ऐसा था कि मानो आपको कोई पुराना धूल भरा म्यूज़िक बॉक्स मिल गया हो, जिसे सालों से नहीं खोला गया हो। आप उसे खोलते हैं और फ़ौरन गीत बजने लगता है, आज तुम किसे खाओगे बबलू, आज तुम किसे खाओगे, तुम वो भैंगे बबलू। मैंने अली के जमे हुए चेहरे को याद करने की कोशिश की ताकि सचमुच उसकी शांत आंखें देख सकूं, लेकिन वक्त बहुत लालची भी हो सकता है। ये कभी कभी सारे ब्यौरे खुद के लिए चुरा लेता है। क्या हसन अब भी उस घर में है? मैंने पूछा। रहीम खान ने चाय का प्याला अपने सूखे होठों तक उठाया और एक चुस्की ली। इसके बाद उन्होंने अपने वेस्ट कोट के सीने की जेब से लिफाफा निकाला। उसे उन्होंने मुझे पकड़ाया, तुम्हारे लिए। मैंने चिपकाए हुए लिफाफे को फाड़ा। भीतर मुझे एक पोलराइड फ़ोटो और एक मुड़ा हुआ ख़त मिला। मैंने मिनट भर उस फ़ोटो को निहारा।
सफ़ेद पगड़ी और हरी धारियों वाला चापन पहने एक लंबा आदमी एक छोटे से बच्चे के साथ लोहे के दरवाज़ों के सामने खड़ा था। धूप उसकी बाईं तरफ चमक रही थी, जिससे उसके गोल चेहरे पर परछाई बन रही थी। वह कैमरे की तरफ कंखियों से देखते हुए मुस्कुरा रहा था। उसके सामने के दो दांत गायब थे। इस धुंधले पोलराइड फोटो में भी चापन वाले उस आदमी का आत्मरक्षा और सहजता का भाव टपक रहा था। वो इस तरह खड़ा था कि उसके पाँव थोड़े दूर दूर थे, उसके हाथ उसके सीने पर बंधे थे और उसका सर हल्का सा सूरज की तरफ झुका हुआ था। सबसे अधिक उसकी मुस्कान पर नज़र जाती थी। फ़ोटो देखते हुए कोई ये सोचता कि ये आदमी सारा दुनिया को भला मानता था। रहीम खान सही थे। सड़क पर उससे टकराने पर मैंने उसे पहचान लिया होता। छोटा बच्चा नंगे पांव खड़ा था। उसने एक हाथ उस आदमी की जांघ में लपेट रखा था और अपना सर अपने अब्बा के कूल्हे पर टिका रखा था। वो भी कंखियों से देखते हुए मुस्कुरा रहा था। मैंने चिट्ठी खोली। ये फारसी मिल थी। इसमें एक नुक्ते की भी गलती नहीं थी और ना ही शब्द आपस में उलझे हुए थे। ये बच्चों की लिखावट जैसी सफाई से लिखी हुई थी। मैंने पढ़ना शुरू किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर आका आदाब। फ़रज़ाना जान, सोहराब और मैं दुआ करता हूँ कि जब आपको ये चिट्ठी मिले तो आप तंदुरुस्त हो और आप पर अल्लाह की मेहरबानी हो। ये चिट्ठी आप तक पहुँचाने के लिए रहीम खान को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया कहिएगा। मुझे उम्मीद है कि मेरे हाथों में भी एक दिन आपकी चिट्ठी होगी और मैं अमेरिका की आपकी ज़िंदगी के बारे में पढ़ूँगा। शायद आप लोगों के फ़ोटो भी हमारी आँखों को नसीब होंगे। मैंने फ़रज़ाना जान और सोहराब को आपके बारे में बहुत बातें बताई हैं। मैंने बताया कि कैसे हम साथ बड़े हुए और कैसे हम साथ साथ खेलते थे और गलियों में भागते थे। वो मेरी और आपकी शरारतों की कहानियों पर बहुत हंसते हैं। आमिर आगा, अफसोस है कि हमारे बचपन का अफ़गानिस्तान मर चुका है। हमारे वतन से रहम दिली मिट चुकी है और खून खराबे से बचना मुहाल है। हमेशा खून खराबा होता रहता है। काबुल में हर जगह लोग डरे हुए रहते हैं। गलियों में, स्टेडियम में, बाज़ार में, हर जगह। यह हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। आमिर आगा, हमारे वतन पर हुकूमत करने वाले शैतान आदमी की इज़्ज़त की परवाह नहीं करते। एक दिन मैं फ़रज़ाना के साथ आलू और नान खरीदने बाज़ार गया था। उसने दुकानदार से आलू की कीमत पूछी, लेकिन उसने उसकी बात नहीं सुनी। मुझे लगता है कि वो बहरा था, इसलिए उसने थोड़ी ऊंची आवाज़ में पूछा। तो एक नौजवान तालिब दौड़ता हुआ आया और उसने फ़रज़ाना की जांघों पर अपनी लकड़ी के डंडे से मारा। उसने उसे इतनी ज़ोर से मारा कि वो गिर पड़ी। वो उस पर चीख रहा था, भला बुरा कह रहा था और कह रहा था कि लोगों की फितरत और नैतिकता की निगरानी करने वाले मंत्रालय औरतों को ज़ोर से बोलने की इजाज़त नहीं देता।
उसकी टांगों पर कई दिनों तक बड़ी सी जामुनी रंग की खरोच बनी रही। लेकिन मुझे अपनी बीवी को खड़ा खड़ा पिटता देखना पड़ा। अगर मैं लड़ता तो वो कुत्ता मुझे गोली मार देता और खुशी खुशी मार देता। तब मेरे सोहराब का क्या होता? गलियों में पहले से ही काफ़ी यतीम भरे हुए हैं और हर रोज़ मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मैं ज़िंदा हूँ। इसलिए नहीं कि मुझे मौत से डर लगता है, बल्कि इसलिए कि मेरी बीवी के पास उसका शौहर है और मेरा बेटा यतीम नहीं हुआ है। मैं चाहता हूँ कि आप सोहराब को देख सकते। वो एक अच्छा बच्चा है। रहीम खान साहब और मैंने उसे पढ़ना लिखना सिखाया है ताकि वो अपने बाप की तरह <laughs> बेवकूफ़ नहीं बना रहे और वो उस गुलेल से मार सकता है। मैं कभी कभी सोहराब को काबुल में घुमाता हूँ और उसे मिठाई खरीद कर देता हूँ। साढ़े नौ में अब भी एक बंदर नचाने वाला है। जब हम उस तरफ जाते हैं तो मैं पैसे देकर सोहराब को बंदर का नाच दिखाता हूँ। आप देखते कि वो कैसे हंसता है। हम दोनों कभी कभी पहाड़ी पर के कब्रिस्तान में जाते हैं। आपको याद है कि कैसे हम वहाँ अनार के पेड़ के नीचे बैठकर शाहनामा पढ़ते थे? सूखे में पहाड़ी सूख गई है और पेड़ों पर सालों से फल नहीं लगते, लेकिन सोहराब और मैं अब भी उसकी छाँव में बैठते हैं और शाहनामा पढ़ते हैं। आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं कि उसके पसंदीदा हिस्सा वही है जिसके नाम पर उसका नाम रखा गया है, रुस्तम और सोहराब। जल्दी ही वो खुद ये किताब पढ़ने के लायक हो जाएगा। मुझे उस पर नाज है और मैं एक बहुत खुश नसीब बाप हूँ। आमिर आका, रहीम खान बेहद बीमार हैं। वो पूरे दिन खांसते रहते हैं और जब वो आस्तीन से अपना मुंह पोंछते हैं तो मैंने उस पर खून के धब्बे देखे हैं। उनका वज़न बहुत गिर गया है और मैं चाहता हूँ कि वो थोड़ा शोरबा खा पाते जिसे फ़रज़ाना उनके लिए बनाती हैं, लेकिन वो केवल एक या दो निवाले लेते हैं और वो भी फ़रज़ाना का मन रखने के लिए। मैं इस प्यारे से आदमी के लिए बहुत फ़िक्रमंद हूँ और मैं इनके लिए हर रोज़ दुआ करता हूँ। वो कुछ दिनों में डॉक्टर को दिखाने के लिए पाकिस्तान जा रहे हैं और इंशाअल्लाह वो अच्छी खबर के साथ लौटेंगे। लेकिन मेरे दिल में उनके लिए एक डर है। फ़रज़ाना जान और मैंने नन्हे सोहराब को बताया कि रहीम खान साहिब ठीक होने जा रहे हैं, हम क्या कर सकते हैं। वो भी दस का ही है। वो रहीम खान को बहुत चाहता है। वो दोनों बहुत करीब थे। रहीम खान उसे बिस्किट और गुब्बारे दिलाने बाज़ार ले जाते रहे हैं, लेकिन अब वो इसके लिए बहुत कमज़ोर हो गए हैं। इधर मैं बहुत सपने देखने लगा हूँ आमिर आगा। उनमें से कुछ तो बहुत डरावने हैं। मिसाल के लिए मैंने एक सपना देखा जिसमें फ़ुटबॉल के मैदान में एक लाश टंगी हुई सड़ रही थी और घास खून से रंगी हुई थी। इस सपने से मैं हाफते हुए और पसीने से तरबतर जग गया।
हालांकि मैं अधिकतर सपने अच्छी चीज़ों के देखता हूँ और अल्लाह से इसकी दुआ भी करता हूँ। मैंने सपना देखा कि रहीम खान साहिब अच्छे हो जाएंगे। मैंने सपना देखा कि मेरा बेटा एक अच्छे आदमी के रूप में बड़ा होगा, वो एक आज़ाद आदमी होगा, उसकी भी कोई अहमियत होगी। मैंने सपना देखा कि काबुल की गलियों में फिर से लौला फूल खिल उठेंगे और समोवार वाले घरों में रुबाब बजेगा और पतंगें आसमानों में उड़ेंगी। मैंने ये भी सपना देखा कि किसी दिन आप हमारे बचपन की ज़मीन को देखने के लिए काबुल लौटेंगे। अगर आप आएंगे तो आप यहाँ अपने एक वफ़ादार दोस्त को इंतज़ार करता हुआ पाएंगे। अल्लाह हमेशा आपके साथ रहे। हसन। मैंने ख़त को दो बार पढ़ा, इसके बाद उसे मोड़ा और फ़ोटो को एक और मिनट तक देखता रहा और मैंने दोनों को अपनी जेब में रख लिया। कैसा है वो? मैंने पूछा। ये ख़त छः महीने पहले लिखा गया था, मेरे पेशावर के लिए रवाना होने से कुछ दिन पहले, रहीम खान ने कहा। मैंने उस दिन रवाना होने से पहले पोलराइड फ़ोटो लिया था। पेशावर आने के एक महीने के बाद काबुल से मेरे एक पड़ोसी ने मुझे फ़ोन किया। उसने मुझे ये कहानी सुनाई। मेरे आने के फ़ौरन बाद ये अफवाह फैली कि वज़ीर अकबर ख़ान में एक बड़े घर में एक हज़ारा परिवार अकेला रह रहा है, या तालिबान ने ऐसा दावा किया। इसके बाद दो तालिब अफसर जांच करने और हसन से पूछताछ करने आए। जब हसन ने उन्हें बताया कि वो मेरे साथ रह रहा था तो उन्होंने हसन पर झूठ बोलने का आरोप लगाया। जिस आदमी ने मुझे फ़ोन किया था उसके साथ साथ कई पड़ोसियों ने भी हसन की बात की तस्दीक की, लेकिन उन्होंने उस पर भरोसा नहीं किया। तालिबों ने कहा कि वो सारे हज़ारा लोगों की तरह हसन को भी झूठा और चोर समझता था। उन्होंने उसे परिवार समेत शाम होने से पहले घर से निकल जाने का हुक्म दिया। हसन ने इसकी मुखालफत की, लेकिन मेरे पड़ोसी ने बताया कि तालिबों की नज़र उस बड़े घर पर थी। हाँ, भेड़िया भेड़ों के झुंड पर घात लगाया हुआ था, लेकिन वो इस बात को कहते कैसे। उन्होंने हसन से कहा कि मेरे लौटने तक वो घर में रहकर घर की रखवाली करेंगे। हसन ने फिर मुखालफत की तो वो उसके सड़क पर ले गए। नहीं, मैंने सांस ली और उसे घुटनों पर झुकने को कहा। नहीं खुदा नहीं, और उसके सर में पीछे से गोली मार दी। नहीं! फरजाना चिल्लाती हुई बाहर आई और उन पर टूट पड़ी। क्या? उन्होंने उसे भी गोली मार दी। बाद में उन्होंने कहा कि उन दोनों को, को आत्मरक्षा के लिए मारा गया। लेकिन मैं कुछ और नहीं कह सका सिवाय बार बार नहीं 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 दोहराने के।
मैं उन्नीस सौ चौहत्तर के उस दिन के बारे में सोचता रहा जब हसन के कटे हुए होठों की सर्जरी हुई थी। ऑपरेशन के ठीक बाद हॉस्पिटल के कमरे में बाबा, रहीम खान, अली और मैं हसन के बिस्तर को घेरे हुए बैठे थे। हम उसे हाथ में पकड़े हुए आईने में अपना नया होठ निहारते हुए देख रहे थे। उस कमरे में मौजूद हर एक आदमी अब या तो मर चुका है या मर रहा है, सिर्फ मैं बच गया हूँ। तब मैंने कुछ और देखा। हेरिंगबोन वेस्ट कोट पहने एक आदमी अपने कलाशनिकोव की नली हसन के सर के पीछे से दबा रहा है। धमाके की आवाज़ मेरे अब्बा के घर में गूंजती है। हसन डामर पर लुढ़क जाता है। एक तरफा वफादारी भरी उसकी ज़िंदगी हवा के झोंकों में कांपती उन पतंगों की तरह उड़ जाती है जिनके पीछे वो कभी भागता था। तालिबान घर में आ घुसे, रहीम खान ने कहा। उन्होंने बहाना बनाया कि उन्होंने घुसपैठिए से घर को खाली कराया है। हसन और फरजाना के कत्ल को आत्मरक्षा का मामला बताकर खारिज कर दिया गया। किसी ने इसके बारे में एक शब्द नहीं कहा। मुझे लगता है कि इसकी सबसे बड़ी वजह तालिबान का डर था, लेकिन ये बात भी थी कि कोई दो हज़ार नौकरों के लिए जोखिम नहीं उठाना चाहता था। उन्होंने सोहराब के साथ क्या किया? मैंने पूछा। मैं थका हुआ और भीतर से खाली सा महसूस कर रहा था। खांसी के एक और दौरे ने रहीम खान को जकड़ लिया। वो देर तक खांसते रहे। जब उन्होंने आखिरकार सर उठाया तो उनका चेहरा लाल हो गया था और आंखों में खून झलक आया था। मैंने सुना है कि वो कारते सेह के किसी यतीम खाने में है, आमिर जान। वो फिर खांसने लगे। जब वो रुके तो वो कुछ पल पहले से ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे, मानो खांसी के हर दौरे के साथ उनकी उम्र छींचती जा रही हो। आमिर जान, मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया क्योंकि मैं मरने से पहले तुम्हें देखना चाहता था, लेकिन केवल यही बात नहीं थी। मैंने कुछ नहीं कहा। मुझे लगता है कि वो जो कहने जा रहे थे वो मैं समझ चुका था। मैं चाहता हूँ कि तुम काबुल जाओ। मैं चाहता हूँ कि तुम सोहराब को यहाँ ले आओ। मैंने सही शब्द तलाश करने की कोशिश की। मुझे मुश्किल से यकीन हो रहा था कि हसन अब मर चुका था। मेहरबानी करके मेरी बात सुनो। मैं यहाँ पेशेवर पेशावर में एक अमेरिकी जोड़े को जानता हूँ। शौहर का नाम थॉमस और बीवी का नाम बेट्टी कॉल्डवेल है। वे ईसाई हैं। वो एक छोटी सी तंजीम चलाते हैं जिसका खर्च वो खैरात से जुटाते हैं। अधिकतर वे उन अफ़गानी बच्चों को रखते और पालते पोसते हैं जो यतीम हो गए।